नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में upsssc pet exam के लिए भारतीय इतिहास के अंतर्गत बौद्ध धर्म से संबंधित टॉप 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे। सबसे पहले थ्योरी सेक्शन को डिस्कस करेंगे, फिर उसी से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों, आपके सिलेबस में बौद्ध धर्म दिया गया है, इसलिए आप लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखिए और लास्ट में 25 प्रश्नों का टेस्ट जरूर दीजिए। तो चलिए इस क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले थ्योरी सेक्शन को डिस्कस करते हैं। देखिए दोस्तों, बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध थे। बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? गौतम बुद्ध थे। इन्हें एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है या लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। और गौतम बुद्ध का जन्म दोस्तों पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। कहाँ पर हुआ था? कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था और इनके पिता का नाम शुद्धोधन था, जो शाक्यगण के मुखिया थे। सभी तथ्य ध्यान से देखते हुए चलिए, लास्ट में इसी से संबंधित प्रश्न देखने को मिलेगा। अगला पॉइंट है, जन्म के कुछ समय बाद इनकी माता का देहांत हो गया था, इसीलिए इनका पालन पोषण इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने किया, इसी कारण यह गौतम कहलाए। गौतम बुद्ध का विवाह 16 वर्ष की अवस्था में यशोधरा के साथ हुआ था और इनके पुत्र का नाम राहुल था। चलिए आगे बढ़ते हैं। 29 वर्ष की अवस्था में गौतम बुद्ध ने गृह त्याग दिया, जिसे बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा गया। क्या कहा गया? महाभिनिष्क्रमण कहा गया गृह त्याग की घटना को। गृह त्याग करने के बाद गौतम बुद्ध ने वैशाली के आलार कलाम से सांख्य दर्शन की शिक्षा ग्रहण की और आलार कलाम ही सिद्धार्थ के प्रथम गुरु हुए। सिद्धार्थ के प्रथम गुरु कौन थे? आलार कलाम थे। अगला पॉइंट है, छह वर्ष की कठिन तपस्या के बाद 35 वर्ष की उम्र में वैशाख की पूर्णिमा की रात निरंजना नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त हुआ और ज्ञान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ बुद्ध के नाम से जाने गए और वह स्थान बोध गया कहलाया। सभी तथ्य आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। निरंजना नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त हुआ था। अगला पॉइंट है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था। पूछा जाता है गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ में दिया था, धम्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा में दिया था। यह भी पूछा जाता है किस मुद्रा में दिया था पहला उपदेश? धम्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा में दिया था, जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया है। बुद्ध ने अपने उपदेश जनसाधारण की भाषा पाली में दिए थे। बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश श्रावस्ती में दिए थे। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ दिए थे? श्रावस्ती में दिए थे। और याद रखिएगा, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था, जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। अगला पॉइंट है, समय समय पर बौद्ध धर्म को समझाने के लिए बौद्ध सभाएं आयोजित की गईं, जिन्हें बौद्ध संगीत के नाम से जाना गया। यहाँ पर बौद्ध संगीत दी गई हैं, आप लोग देख लीजिए। प्रथम बौद्ध संगीत राजगृह में हुआ था, किसके शासनकाल में? अजात शत्रु के शासनकाल में। द्वितीय बौद्ध संगीत वैशाली में हुआ, कालाशोक के शासनकाल में। तृतीय बौद्ध संगीत पाटलिपुत्र में हुआ, अशोक के शासनकाल में। चतुर्थ बौद्ध संगीत कुंडलवन में हुआ, कनिष्क के शासनकाल में। चतुर्थ बौद्ध संगीत के बाद बौद्ध धर्म दो भागों हीनयान एवं महायान में विभाजित हो गया था। अगला पॉइंट है, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं। कौन कौन? बुद्ध, धम्म एवं संघ। बुद्ध के अनुयायी दो भागों में विभाजित थे, पहला भिक्षुक, दूसरा उपासक। बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए जिन्होंने संन्यास ग्रहण किया उन्हें भिक्षुक कहा गया और गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हुए बौद्ध धर्म अपनाने वालों को उपासक कहा गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय और जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में 16 महाजनपदों का उल्लेख किया गया है और पहली महिला प्रजापति गौतमी थी जिसने बौद्ध धर्म को ग्रहण किया था। पूछा जाता है पहली महिला कौन थी जिसने बौद्ध धर्म को ग्रहण किया था? तो इसका जवाब है प्रजापति गौतमी। आगे बढ़ते हैं। बौद्ध धर्म के बारे में हमें विशद ज्ञान त्रिपिटक से प्राप्त होता है। तीनों पिटकों की भाषा पाली है। विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, ये तीनों त्रिपिटक के अंतर्गत आते हैं। बौद्धों का प्रमुख ग्रंथ त्रिपिटक है, याद रखिएगा। महाबोधि मंदिर समूह स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रचार किया था। कहाँ से? महाबोधि मंदिर समूह स्मारक से। आगे बढ़ते हैं। बुद्ध की मृत्यु 80 वर्ष की अवस्था में चार ईसा पूर्व में कुशीनारा कुशीनगर उत्तर प्रदेश में हो गई थी, जिसे बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा गया है। तो याद रखिएगा, बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनारा उत्तर प्रदेश में हो गई थी या कुशीनगर उत्तर प्रदेश में हो गई थी, जिसे बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा गया है। निधन के बाद बुद्ध की अस्थि अवशेषों को विभाजित कर भारत के आठ भागों में स्थापित कर स्तूपों का निर्माण कराया गया। इनमें से सबसे बड़ा स्तूप सांची में स्थित है। यहाँ से भी प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। बौद्धों का विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना धर्मपाल ने की थी। यहाँ से भी एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है, इसलिए ध्यान से देख लीजिए। अब यहाँ से दोस्तों ऑब्जेक्टिव प्रश्न सॉल्व करेंगे, आप लोग ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। गौतम बुद्ध को ज्ञान किस नदी के तट पर प्राप्त हुआ था? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा निरंजना नदी। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। गौतम बुद्ध को निरंजना नदी के तट पर ज्ञान प्राप्त हुआ था। डी ऑप्शन राइट है। बोधगया में एक पीपल वृक्ष के नीचे निरंजना नदी के तट पर वैशाख पूर्णिमा के दिन ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश किस मुद्रा में दिया था? यहाँ पर मुद्रा पूछा गया है, किस मुद्रा में दिया था? तो याद रखिएगा धम्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा में दिया था। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन किस स्थान पर किया गया था? तो देखिए दोस्तों, प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन राजगृह या राजगीर में किया गया था। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। कब किया गया था? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में किया गया था। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में किया गया था। इस समय शासनकाल अजात शत्रु का था। इस समय अजात शत्रु का शासनकाल था। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जैन और बौद्ध ग्रंथों में कितने महाजनपदों का उल्लेख किया गया है? तो इसका जवाब है सोलह महाजनपदों का उल्लेख किया गया है। बी ऑप्शन राइट है। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय और जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में सोलह महाजनपदों का उल्लेख किया गया है। अगला प्रश्न है, बुद्ध को महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? तो याद रखिएगा कुशीनगर में। कुशीनगर में बुद्ध को महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ था। बी ऑप्शन राइट है। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, याद रखिएगा चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर में गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई थी, जिसे बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। आप लोग इसे याद रखिएगा। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, किसी स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रचार किया था? मतलब किस स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रचार किया था? तो इसका जवाब है महाबोधि मंदिर समूह स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रचार किया था। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध ने कहाँ पर धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का उपदेश दिया था? तो इसका जवाब है दोस्तों सारनाथ में। गौतम बुद्ध ने सारनाथ में धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का उपदेश दिया था। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। गौतम बुद्ध ने पहला उपदेश सारनाथ में दिया था, जिसे धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा त्रिपिटकों में से नहीं है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर अभिधम्म पिटक, सुत्त पिटक और विनय पिटक ये त्रिपिटक के अंतर्गत आते हैं, लेकिन उपशाखा पिटक ये त्रिपिटक के अंतर्गत नहीं आता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, उपशाखा पिटक। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक किससे संबंधित है? तो देखिए दोस्तों, त्रिपिटक बौद्धों से संबंधित है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। त्रिपिटक बौद्ध धर्म का प्राचीनतम ग्रंथ है, जिसमें भगवान बुद्ध के उपदेश संग्रहित हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम को किस रूप में जाना जाने लगा? देखिए दोस्तों, ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम को बुद्ध के रूप में जाना जाने लगा। बी ऑप्शन राइट है। बोध गया एक महत्वपूर्ण बौद्ध तीर्थ केंद्र क्यों है? देखिए दोस्तों, क्योंकि गौतम बुद्ध ने यहाँ ज्ञान प्राप्त किया था। कहाँ पर? बोध गया में गौतम बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया था, इसलिए बी ऑप्शन राइट है। और याद रखिएगा, कपिल वस्तु के लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था, बोध गया में ज्ञान प्राप्त हुआ था, पहला उपदेश सारनाथ में दिया था और कुशीनगर में निर्वाण प्राप्त हुआ था। अगला प्रश्न है, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो याद रखिएगा, पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। बी ऑप्शन राइट है। बौद्धों के लिए उत्तर प्रदेश में स्थित सारनाथ क्यों महत्वपूर्ण है? तो याद रखिएगा दोस्तों, क्योंकि भगवान बुद्ध ने सारनाथ में पहला उपदेश दिया था। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो इसका जवाब है दोस्तों धर्मपाल। धर्मपाल ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो याद रखिएगा, अशोक के शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था। बी ऑप्शन राइट है। कहाँ पर हुआ था? तो पाटलिपुत्र में हुआ था। तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था। बी ऑप्शन राइट है। बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना किस भाषा में की गई थी? तो इसका जवाब है दोस्तों, पाली भाषा में की गई थी। बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना पाली भाषा में की गई थी। अगला प्रश्न है, सांची क्यों विख्यात है? तो याद रखिएगा दोस्तों, सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप के लिए सांची विख्यात है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो याद रखिएगा, प्रजापति गौतमी ये बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला थी। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, किसे एशिया की रोशनी, द लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है? तो याद रखिएगा, गौतम बुद्ध को द लाइट ऑफ एशिया या एशिया की रोशनी कहा जाता है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, चतुर्थ बौद्ध संगीत का आयोजन कहाँ हुआ था? देखिए दोस्तों, चतुर्थ बौद्ध संगीत का आयोजन कुंडलवन में हुआ था। किसके शासनकाल में? कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन कहाँ हुआ था या तृतीय बौद्ध संगीत कहाँ आयोजित हुई थी? तो याद रखिएगा, पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी। किसके शासनकाल में? अशोक के शासनकाल में। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? देखिए दोस्तों, भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप सांची में स्थित है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए हैं? तो याद रखिएगा, श्रावस्ती में। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए हैं। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। बौद्ध धर्म में त्रिरत्न कौन है? तो याद रखिएगा, बुद्ध, धम्म, संघ, ये बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो याद रखिएगा दोस्तों, गौतम बुद्ध का जन्म पाँच ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? कपिल वस्तु के लुम्बिनी में हुआ था। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। तो इस प्रकार से आज की यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। उम्मीद है यह क्लास आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए।